दोस्तों आपको मेरा प्यार बड़ा नमस्कार आपको आपके परिवार के सभी सर्दस्यों को उत्पन्ना एकर दशी की हादिक बढ़ाई और सुबकामनाई दोस्तों बात करेंगे कल रविवार को पढ़ने वाली उत्पन्ना एकर दशी के बारे में ये उत्पन्ना दशी बह उपाय करने पड़ेंगे उत्पन्ना एकादसी का व्रत 20 सुमूंबर दिन रवियार को रखा जाएगा हिंदू धर में एकादसी व्रत का विशेश महात्व है उत्पन्ना एकादसी के दिन सरवास सिद्धी योग समेत अमरत सिद्धी योग द्विपुस्कर योग आयुसमान और प्रिटी योग का निर्मान हो रहा है इन योग में जोतिस के कुछ उपाय करने से जीवन के सभी कस्ट दूर होते हैं आये इन उपायों के बारे में जानते हैं उत्पन्ना एकादसी के दिन सुबह विजवत पूजा अर्चना करें और रात के समय रत्मा या फोटो के सा और ने नो बत्तियों का दीपक जलाएं इसके अलावा एक अखंड दीपक जलाएं जो पूरी रात जले इसके बाद भगवान विश्णू और माता लच्मी के 108 नामों का जाप करें माना जाता है ऐसा करने से माता लच्मी की विशेश क्रपा प्राप्त होती है आपते इस्तित मजबूत होगी इसके लिए आपको उत्पढ़ना एकादशी के दिन एक लोटे में थोड़ी चीनी मिला लें और उसे पीपल के पेड़ पर अर्पित करें और फिर सर्सों के तेल का दीपक जलाएं इसके बाद साम के समय पीपल के पास घी का दीपक जलाएं माननेता है कि पीपल के पेड़ में भगवान विश्णू का वास माना गया है ऐसा करने से पित्रों की आत्मा की सांती मिलती है और इधन सम्बंदित समस्चाएं भी दूर खोती है इच्छाओं की पूर्टी के लिए उत्पर्ना एकादसी के दिन भगवान विश्णू का दच्छियां वट्टी संक में कच्छे दूर और केसर से अभिशेक करें इसके बाद नारियल और बदाम का भोग लगाएं और फिर ऐसा लगातार 27 एकादसी तक करते रहें ऐसा करने से विशेश सुख फल की प्राप्ती होती है और भक्त की सभी इच्छाएं पूरी होती है भोग लगाने के बाद नारियल और बदाम को बच्छों में बाढ़ दें और इस उपाय को करने से भगवान विश्णू की करपा प्राप्त होगी इसके लिए जोतिस सास्त के अनुसार उर्पन्ना एकादसी के दिन पीले वर्ष पहन कर चार भुजादारी भगवान विश्णू की पूजा करनी चाहिए और पीले फूल, केला, क्यनादाल, तुवर दाल, हल्ली अद पीले रंकी चीजों को भगवान विश्णू को अर्पित करें पूजन के बाद इन सभी चीजों को गरीबों में बाट दे, ऐसा करने से आर्थिक इस्थित मजबूत होगी और कर्ज से धीरे-धीरे मुक्ती मिल जाती है और समरद्धी बढ़ाने के लिए ये उपाय करें उत्परना एकादसी रव्यार को है इसलिए इस दिन तुल्शी के पत्ते ना तोड़ें लेकिन सायकाल के समय तुल्शी के सामने घी का दीपक जलाएं और ओम नमो भगवते वासुदेव वाय नमा मंत्र का जब करते हुए जारा परिक्रमा करें ऐसा करने से घर में सुक समरद्धी आती है और सोभाग में व्रद्धी होती है साथ ही इस दिन कथा सुनने वा पढ़ने मात्र से ती तरह के पापों से मुक्ति मिल जाती है तो अब आप से विदा लेते हैं और आप ने अपना बहुमूल समय दिया है इस वीडियो को देखने के लिए इसके लिए आप सब का बहुत-बहुत धन्यवाद नमस्कार दूस्तो